हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि pregnancy के शुरुआती 3 महीने में आपको अपनी डाइट में क्या शामिल करना चाहिए और क्या नहीं, क्योंकि पहली तिमाही में मिसकैरेज होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। इसलिए pregnancy के पहले 3 महीने के दौरान अच्छी डाइट लेने से माँ और होने वाला बच्चा दोनों हेल्दी रहते हैं। इसलिए pregnancy के दौरान आपको आपकी डाइट में सभी न्यूट्रिशियंस फूड्स, फ्रूट्स ये सब कुछ शामिल करने चाहिए, क्योंकि pregnancy के दौरान आप जो भी खाती हैं उसका सीधा असर आपके होने वाले बच्चे पर पड़ता है। इसलिए आपको अपनी डाइट में हेल्दी न्यूट्रिशंस फूड ही शामिल करने चाहिए। लेकिन कई महिलाओं को ये पता भी नहीं होता कि उन्हें pregnancy के दौरान क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। ऐसे में वे अक्सर दूसरों से सुनी सुनाई डाइट को फॉलो करने लगती हैं। इससे माँ और होने वाले बच्चे की हेल्थी को काफ़ी नुकसान हो सकता है। Pregnancy के पहले 3 महीने में मॉर्निंग सिकनेस से बचने के लिए नींबू पानी या अदरक की चाय पी जा सकती है। दिन भर में कम से कम 3 से 4 बार तरल चीजें जैसे कि छाछ, नींबू पानी, नारियल पानी, जूस, सेक ये सब पी सकती हैं। ऐसा करने से आपकी बॉडी में पानी की कमी नहीं होगी। इन 3 महीने में बच्चों के अंग बनना स्टार्ट हो जाते हैं। ऐसे में अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा पौष्टिक चीज़ों को शामिल करें। Pregnancy के पहले 3 महीने में आप अपनी डाइट में कार्बोहाइड्रेट्स रिच फूड्स जैसे कि ब्राउन राइस, साबुत अनाज, किनोआ, ओट्स, ज्वार, बाजरा, सूजी, पास्ता ये सब शामिल करें। इनके सेवन से न सिर्फ आपको और बच्चे को पोषक तत्व मिलेंगे, बल्कि इनसे हर समय पेट भरे होने का एहसास भी होगा। इसके अलावा जमीन के भीतर उगने वाली स्टार्च वाली सब्जियां जैसे कि आलू, जिमीकंद, शकरकंद, अरबी और कच्चे केले का सेवन भी प्रेग्नेंट महिला के लिए लाभकारी है। इसके अलावा आप अपनी डाइट में अलग-अलग रंगों वाले फल, सब्जियां ये सब कुछ शामिल करें। इनसे fibre, vitamin B, vitamin K, vitamin E, vitamin C, potassium और तांबा काफ़ी अच्छी मात्रा में मिलता है। और डेयरी प्रोडक्ट जैसे दही, छाछ और पनीर का सेवन जरूर करें। इनसे कैल्शियम, प्रोटीन और विटामिन बी ट्वेल्व मिलता है। डेयरी प्रोडक्ट में ऐसे फूड आइटम चुनें जिनमें फैट और मीठा कम हो। रात को सोने से पहले 1 कप दूध जरूर पिए। इसके अलावा pregnancy की शुरुआती 3 महीने में बॉडी को पूरी तरीके से हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। इसलिए फलों का जूस, नारियल पानी ये रेगुलर रूप से पिए। पानी पीने से कब्ज से राहत मिल सकती है, यूरिन इन्फेक्शन से बचा जा सकता है। अगर आप नॉनवेज खाती हैं तो डाइट में चिकन, फिश, अंडे हफ्ते में 2-3 बार खा सकती हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए ऑयली फिश खाना लाभकारी होता है। और इसके अलावा pregnancy की शुरुआती 3 महीने में आप डिब्बा बंद जूस या ड्रिंक से परहेज करें और फास्ट फूड का सेवन करने से बचें। और हो सके तो pregnancy में व्रत ना करें और ना ही आप लंबे समय तक भूखी रहें।
इसके अलावा pregnancy के दौरान सी फूड्स ना खाएं, इससे pregnancy में कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। घर में दूध से बनाया गया पनीर बिल्कुल ना खाएं। इसके अलावा एंटीनेटल स्क्रीनिंग टेस्ट जैसे कि blood group, R A H, haemoglobin, blood sugar, screening for infection जैसे कि H I V, syphilis, rubella, hepatitis C की नियमित रूप से आप जांच करवाएं। हर 15 दिन में अपने डॉक्टर को अपना चेकअप जरूर करवाएं और यूएसजी भी करवाएं ताकि आपको अपनी डिलीवरी डेट के साथ-साथ ये भी पता चल जाए कि गर्भ में एक या उससे ज़्यादा बेबी तो नहीं है। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन अगर आप हमारी वीडियो अपलोड होने के 1 घंटे के अंदर कमेंट करते हैं तो मैं पूरी कोशिश करूंगी कि 100% उसका रिप्लाई कर सकूं। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।